अच्छा, बात चल रही थी, बाबा कहते हैं ये ड्रामा की बात, ड्रामा के बंधन में सब बंधे हुए हैं। बाप स्वयं भी कहते हैं मैं भी ड्रामा के बंधन में हूँ। दुख तो भारतवासियों को बहुत आते रहते हैं, बा ऐसे थोड़े ही दुख तो भारतवासियों को बहुत आते रहते हैं, तो ऐसे थोड़े ही बाप घड़ी घड़ी अवतार लेकर के उनको दुख से छुड़ाता रहेगा। बाप तो कहते हैं मैं एक ही बार आकर के सारी विश्व को दुखों से मुक्त करता हूँ और जो मेरे बच्चे बनते हैं उनको विश्व का मालिक बना देता हूँ। परम धाम से मैं कल्प कल्प इस संगम युग पर ही आता हूँ और ड्रामा अनुसार हर कल्प संगम युग पे आता हूँ। मनुष्य समझते हैं युगे युगे आता हूँ, परंतु एक ही बार संगम युग पर आता हूँ। अभी तुम ड्रामा के डायरेक्टर मुख्य, अभी तुम बच्चे ड्रामा के डायरेक्टर और इसमें मुख्य एक्टर्स कौन कौन है उनको अभी तुम बच्चे जानते हो। उसमें तो सृष्टि में तो या ड्रामा में जो नाटक बनाते हैं उसमें तो हद की बातें आती हैं, वो बताएंगे। अभी इस सृष्टि में सबसे शाहूकार कौन है, सारी सृष्टि में सबसे शाहूकार ते शाहूकार। और बाबा क्या बताते हैं, सारी सृष्टि में तो क्या, सारे ड्रामा के अंदर सबसे शाहूकार में शाहूकार कौन? ये लक्ष्मी नारायण। इक्कीस जन्मों के लिए संपत्तिवान बन जाते हैं। ऐसा बाप कहते हैं बच्चे तुम जानते हो हमारे जैसा, हम बच्चे कहते हैं हमारे जैसा भविष्य इक्कीस जन्म के लिए संपत्तिवान कोई बनता ही नहीं है, क्योंकि तुम बड़ी भारी सेवा करते हो। कौन सी सेवा? सारे विश्व को कहने में पहले तो हम कहेंगे भारत की खास और विश्व की आम, सारे विश्व का मालिक बना देते हैं। तो तुम सब हो सैल्वेशन आर्मी।
अभी तो भारत का बेड़ा डूबा हुआ है, ये भी ड्रामा है, समझाया जाता है। अब भारत का डूबा हुआ बेड़ा सैल्वेज कौन करते हैं? तुम शिव शक्तियां, शिव शक्तियां और पांडव सेना। बाप कहते हैं मैंने तुमको स्वर्ग का मालिक बनाया था, माया ने तो तुमको पतित बना दिया। फिर से मैं आकर के तुमको क्या बनाता हूँ? वो ही पावन दुनिया का महाराजा महारानी बनाता हूँ। क्योंकि तुम्हारा तो है ये प्रवृत्ति मार्ग, सन्यासियों का है निवृत्ति मार्ग, वो है हद का सन्यास, ये तुम्हारा है बेहद का सन्यास, सारी पुरानी दुनिया का सन्यास। बाबा कहते हैं आजकल तो दुनिया में बहुत झूठ करप्शन है, क्योंकि अब ये तो है रौरव नर्क। अभी तुम बच्चे ईश्वरी बुद्धि से क्या बन रहे हो? तुम कहते हो हम तो शिव बाबा के ब्रह्मा के द्वारा आकर के बच्चे बने हैं, और शिव बाबा हमें फिर मनुष्य से देवता बना रहे हैं, हम फिर जाकर के देवता बनेंगे। और आधा कल्प तक देवता, फिर क्षत्रिय, और फिर धीरे धीरे ड्रामा के चक्कर में पूरा चक्कर लगाते रहेंगे। अभी तो हम हैं ईश्वर के बच्चे। कल्प पहले भी ईश्वर के बच्चे थे, कितना फख्र से, इतना नशा बाबा कहते हैं तुम बच्चों को सदा रहना चाहिए। अभी है हम ईश्वर के बच्चे, बाप से हमें स्वर्ग का वर्षा मिलता है। इसलिए बाबा कहते हैं जब तुम्हें सारी विश्व का राज मिलता है तो तुम्हें ईश्वर की मत पर तो पूरा पूरा चलना चाहिए। कल पहले भी हम ईश्वर के बच्चे थे, बाप से हमें स्वर्ग का वर्षा मिला था, अब भी हमें बाप से स्वर्ग का वर्षा मिलता है। इसलिए सदा श्रीमत पर चलते रहो। बाकी तो आज के दुनिया में वो है विनाश काले विपरीत बुद्धि, यादव और कौरव।
और हम बच्चे हैं, बाबा कहते विनाश काले प्रीत बुद्धि, प्रभु से प्रीत बुद्धि, पांडव जिनों की जय जयकार होनी है। तुम हो गुप्त शक्ति सेना। सुन रहे हो बाबा कितनी महिमा कर रहे हैं, कितना नशा चढ़ा रहे हैं। ऐसा नशा सारा दिन अंदर में खुशी का पारा चढ़ा रहे। तुम हो गुप्त शिव शक्ति भारत माता। इसमें गोप गोपियां दोनों ही हैं। भल नाम माताओं का करना है, क्योंकि उनको बहुत पीछे कर दिया था, इसलिए माताओं को ही तो बहुत सताया था। देखो द्रौपदी को ही नंगन किया ना। कहते हैं भगवान हमें नंगन होने से बचाओ, तो द्रौपदी ने पुकारा है, बाप आकर के बचाते हैं। देखो भगवान से तुम बच्चों को बहुत प्रॉपर्टी मिलती है, इसलिए बाबा कहते हैं बच्चों को सदा क्या करना चाहिए, सदा याद करना चाहिए शिव बाबा मीठा बाबा। बोलो क्या बोलेंगे? शिव बाबा मीठा बाबा प्यारा बाबा, हम आपसे बेहद का वर्षा, बोलो पीछे क्या, जरूर लेंगे। वर्षा शिव बाबा से लेना है, इसलिए गाते हैं ईश्वर की गत मत न्यारी है, वही जाने और न जाने को। तुम अभी अभी बाबा कहते अभी तुम बच्चे तो ईश्वर की गत मत को जानते हो। अब जब तुम बच्चे जानते हो तो तुम्हें ही फिर क्या करना है, ईश्वर का शो करना है। तुम अभी जानते हो तो ईश्वर की गत मत बच्चे जानते हैं, इसलिए फिर तुम बच्चों को ही ईश्वर का शो करना है। ये बच्चों को स्थायी सुख शांति का वर्षा बाप ही तो आकर के देते हैं। अल्पकाल की शांति नहीं, परंतु सदा काल की इक्कीस जन्मों के लिए। हम तो कहते हैं पूरा कल्प ही हमें औरों से सुखी है।
बच्चों को स्थायी सुख शांति का वर्षा बाप ही आकर के देते हैं। अल्पकाल की शांति तो कोई काम की नहीं है। माँ बाप कहते हो, जब माँ बाप कहते हो तो फिर अभी बच्चों को माँ बाप का शो करना चाहिए। फादर मदर, हमारे मदर फादर कौन है? बच्चे बैठ बताए, ये मदर फादर सारे वर्ल्ड के हैं, वो बैठ करके हमें वर्षा देते हैं। बरोबर बाप से तुम्हें कितना ऊंचा वर्षा मिलता है। अब है कलयुग का अंत। अब कलयुग के अंत में ही तुम्हें बाप से ये बेहद का वर्षा मिलता है। तो अभी फिर बच्चों को बाबा कहते हैं son shows father, father shows son. Father ने तो सन को तैयार कर दिया। अब बाप क्या कहते हैं बच्चों को? बाप तो सिर्फ कितनी सहज बात कहते हैं। बाप कहते हैं बच्चे सिर्फ मुझे याद करो, सदा याद करते रहो, क्योंकि तुम्हारे पर सिर पर पापों का बोझा बहुत है। इसलिए याद करेंगे तो तुम्हारा ये बोझा अनेक जन्मों का बोझा उतर जाएगा। इसलिए बाबा बार बार बच्चों को कहते हैं बच्चे चार्ट रखना चाहिए। हम कितना समय बाप को याद करते हैं, ऐसे नहीं बस हम तो शिव बाबा की संतान है, परंतु बाप कहते हैं बच्चे उठते बैठते अपने को देखो, चलते फिरते हम कितना याद करते हैं, अपना चार्ट रखो, क्योंकि मुख्य बात है ही याद की। इस याद की अग्नि से ही तुम्हारा अनेक जन्मों के पापों का बोझा कटेगा। विघ्न भी योग में बहुत पड़ेंगे, क्योंकि ये भारत का प्राचीन योग बड़ा मशहूर है। सन्यासियों का तो है हठ योग, ये है सहज राजयोग। बाप ही आकर के सिखलाते हैं। वो हठ योगी सन्यासी तो भिन्न भिन्न प्रकार के बहुत योग सिखलाते रहते हैं। वो है हद का सन्यास, तुम्हारा है बेहद का सन्यास। प्रवृत्ति में रहते हुए बाप को इतना याद करो जो अंत समय और किसकी भी याद न आवे। बस आत्मा को एक बाप को ही याद करना है, तब ही तो तुम विक्रमाजीत बन सकेंगे।
तुम्हें विक्रमाजीत और कोई नहीं बना सकता है। भल बाप कहते हैं जो भक्ति करते हैं, याद करते हैं, भावना का भारा तो अल्पकाल के लिए मिलता है, परंतु पतित से पावन बनना और कोई भी तुम्हें पतित से पावन नहीं बना सकते। देखो भगत भक्ति में कितना माथा मारते रहते हैं, फिर भी जा सकते हैं क्या मुक्ति धाम में? कोई भी न मुक्ति धाम जा सकते हैं न निर्वाण धाम जा सकते हैं, कह करके अपने को खुश करते हैं। बाबा कहते हैं, बाप कहते हैं, हू बहू कल्प पहले माफिक, पांच हजार वर्ष के पहले माफिक मैं फिर से आया हूँ, फिर से तुम सिकीलधे बच्चों को आकर के मिला हूँ। गाया हुआ है आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल। कौन सी आत्माएं अलग रही बहुकाल? कौन सी आत्माएं रही? कौन सी? बोलो सभी। हम आत्माएं जो देवी देवताएं थी उनको ही पहले आना है। सृष्टि के आदि में हम ही पहली आत्माएं थी, पूरा कल्प का चक्कर लगा के अब हमें ही पहले आना है। अब तो अनेक धर्मों का विनाश, एक धर्म की स्थापना। जब स्थापना हो जाएंगी तो फिर सतयुगी आदि सनातन देवी देवता धर्म शुरू हो जाएगा। उस समय दूसरा कोई धर्म नहीं रहेगा। अभी फिर से बाबा हमें याद दिलाते हैं, बच्चे अभी तुम तो हो मेरे सिकीलधे बच्चे। बाप तुम्हें कहते हैं, हे स्वदर्शन चक्रधारी बच्चे, पहले पहले तुम सिकीलधे, फिर पहले बाबा कहते हैं, कहते हैं ना मीठे मीठे सिकीलधे, तो बाबा कहते हैं पहले सिकीलधे शब्द आता है, फिर कहते हैं चक्रधारी। मनुष्य कहेंगे ये स्वदर्शन चक्रधारी तो देवताओं का टाइटल है, देवताओं को ही तो ये अल, अलंकार दिया हुआ है स्वदर्शन चक्र। मनुष्य तो सब अपनी अपनी कल्पना की बातें करते रहते हैं।
अभी तुम बच्चे जानते हो इस मीठे झाड़ का देवता देवता धर्म, इस मीठे झाड़ का अभी सैपलिंग लग रहा है। अब तुम बच्चों को विदेश में भी जाकर के यही नॉलेज देनी है कि हमारा, उनको ये कह सकते हो तुम्हारा हेवनली गॉड फादर कौन है। अगर फादर है तो जरूर मदर भी तो होंगी। अभी बाप आए हुए हैं वह सुख शांति का वर्षा देने, उसमें हेल्थ वेल्थ और हैप्पीनेस सब कुछ मिलता है। इसलिए मिलेगा उनको, किसको मिलेगा? बाबा कहते हैं जो कायदे से बाप को याद करेगा। मनुष्य तो बेचारे ओ गॉड फादर कहते रहते हैं, एक तरफ है कहते हैं ओ गॉड फादर, फिर कह देते हैं भगवान तो सर्वव्यापी है। अब सर्वव्यापी कहने से कैसे वो मिलेगा? इसलिए रंग हो जाता है। रंग होने के कारण उनको बाप से वर्षा मिलता ही नहीं है। और अभी तुम बच्चों ने यथार्थ बाप को जाना है, इसलिए बाप से वर्षा लेने के अधिकारी बन गए हो। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रेत मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। अभी फिर से Murli का सार मुख्य दो पॉइंट्स में धारणा युक्त। विकर्माजीत बनने के लिए आया याद, बाबा ने क्या कहा है? विकर्माजीत बनने के लिए चलते फिरते बाप को याद करने का अभ्यास करना है। याद का चार्ट जरूर रखना है। अभी मैं पूछती नहीं हूँ कौन लिखता है। अपनी दूसरी पॉइंट, याद का चार्ट जरूर रखना है।
अपनी हर चलन से मात पिता और टीचर का शो करना है। विनाश काल में, अब विनाश काल में गाया जाता है विनाश काले विपरीत बुद्धि। बाबा हम बच्चों को याद दिलाते हैं विनाश काल में प्रीत बुद्धि, बाप की प्रीत बुद्धि बनकर रहना है और बाप की सिखाई हुई ये रूहानी सेवा करते रहना है। आज का वरदान वायदों की स्मृति द्वारा। बाबा से वायदे किए हैं ना समय समय पर, हाथ उठाओ जिन्होंने समय समय पर वायदे किए हैं। कोई भी, सभी को उठाना चाहिए। बाबा ने कितना बार, हम लोगों को तो बाबा ने कितना बार, और एक बार वैसे तो लिखाते थे बीच बीच में, एक बार एक सौ आठ बार अपना निश्चय पत्र लिखो। क्या समझते हो? अभी अगर किस दिया जाए तो कितना कितनी बातें बताएंगे। अगर अभी दिया जाए एक सौ आठ बार अपना निश्चय पत्र लिखो तो कितनी बातें बताएंगे कि ये बात हमारे से हटा दी जाए। बाबा ने हमारे से समय समय पर तो लिखते ही थे, फिर भी एक बार एक सौ आठ बार निश्चय पत्र अपना लिखो। और निश्चय में अलग अलग बात, एक ही बात नहीं, बस एक ही याद कर दो और सब में लिखते जाओ लिखते जाओ, अलग अलग लिखो। कितनी कितनी बातें याद आई होंगी, कितने निश्चय की परिपक्वता, जिससे भिन्न भिन्न नामों से, भिन्न भिन्न रीति से, महिमा से बाबा के हम वो निश्चय पत्र लिखते रहे। अच्छा, आज का वरदान वायदों की स्मृति द्वारा। मैं तो समझती हूँ टीचर्स बहनों को ये याद रहना चाहिए, बीच बीच में स्टूडेंट से थोड़ा थोड़ा ये निश्चय की बात लिखाना जरूरी है। क्या समझते हो आशा बहन, टीचर्स बहने? ऐसी ऐसी बातें जिसमें फाउंडेशन पक्का हो जाए तो समय पर उनको समझाना भी सहज रहता है। वायदों की स्मृति द्वारा फायदा उठाने वाले सदा बाप के ब्लेसिंग के पात्र भव। ये याद रख दो, सदा बाप के ब्लेसिंग के पात्र भव। जो भी वायदे मन से, बोल से अथवा लिखकर करते हो, उन्हें स्मृति में रखो। आगे तो ये कंपलसरी होता था, क्योंकि जैसे हम समझाने के लिए पहले फॉर्म भराते थे, जब समझ करके सात दिन का कोर्स करके आगे चलना शुरू करते थे, तब फिर निश्चय पत्र अच्छी रीत से लिखाते थे, पूरी रीति से। जो भी वायदे मन से, भोग बोल से अथवा लिख करके करते हो, उन्हें स्मृति में रखो, तो वायदे का पूरा पूरा फायदा उठा सकते हो। चेक करो कितने बार वायदे किए हैं और वो कितना निभाया है। वायदे को निभाने से फायदा ही है। वायदा कराया जाता है फायदे के लिए, याद रहेगा तो फायदा ही फायदा होगा। कायदा और फायदा, इन दोनों का बैलेंस रहे तो वरदाता बाप के द्वारा ब्लेसिंग मिलती रहेगी। ऐसे ऐसे बाबा के महावाक्य जितना हम याद रखेंगे तो ये नेचुरल याद हमारी बनती जाएंगी। जैसे जैसे श्रेष्ठ संकल्प करते हो, ऐसे कर्म भी श्रेष्ठ हो तो सफलता मूर्त बन जाएंगे। आज का स्लोगन, स्वयं को ऐसा दिव्य आईना बनाओ, स्वयं को ऐसा दिव्य आईना बनाओ जिसमें बाप ही दिखाई दे, तब कहेंगे सच्ची सेवा। Omshanti शांति शांति।